नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। लोकसभा चुनाव के लिए सभी पार्टियों ने पूरी तरह से कमर कसी हुई है, लेकिन कांग्रेस पार्टी लगातार अपने मैनिफेस्टो की वजह से घिर रही है और बीजेपी ने कांग्रेस के मैनिफेस्टो के बाद जमकर कांग्रेस पर निशाना भी साधा है। लेकिन अब इस कहानी में नया मोड़ आ गया है, जिसकी वजह से सियासी बाजार एक बार फिर से गर्म हो गया है। दरअसल कांग्रेस के विरासत कर वाले विचार पर बवाल मचा हुआ है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी के सलाहकार सैम पित्रोदा के inheritance tax को लेकर दिए गए बयान के बाद देश भर में लोगों के बीच नाराजगी का माहौल है। सोनिया गांधी और राहुल गांधी के करीबी सैम पित्रोदा ने हाल ही में अमेरिका की तरह देश में भी विरासत टैक्स लगाने की बात कही। इस टैक्स के मुताबिक आपके मरने पर आपकी संपत्ति का 55% हिस्सा सरकार ले लेगी और उसे दूसरे लोगों में बांट देगी। आपके बच्चे को सिर्फ 45% हिस्सा मिलेगा। यानी कांग्रेसी सरकार आपके खून पसीने की गाड़ी कमाई और मेहनत से अर्जित संपत्ति का आधा से ज्यादा हिस्सा लेकर दूसरों में बांट देगी। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के करीबी कांग्रेसी नेता सैम पित्रोदा ने कहा है कि अमेरिका में विरासत टैक्स लगता है। अगर किसी के पास 100 मिलियन डॉलर की संपत्ति है और जब वह मर जाता है तो वह सिर्फ 45% अपने बच्चों को दे सकता है, 55% सरकार ले लेती है। इसमें कहा गया है कि आपने अपनी पीढ़ी में संपत्ति बनाई और अब जा रहे हैं तो आपको अपनी संपत्ति जनता के लिए छोड़नी चाहिए, पूरी नहीं आधी ही। ये कानून मुझे अच्छा लगता है, भारत में ऐसा नहीं है। अगर किसी की संपत्ति 10 अरब है और वो मर जाता है तो उसके बच्चों को 10 अरब मिलते हैं और जनता को कुछ नहीं मिलता। इसलिए इस पर बहस और चर्चा करनी होगी। कांग्रेस पार्टी की एक ऐसी नीति बनाएगी जिससे धन का बांटना बेहतर होगा। हाल ही में कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी के बेटे राहुल गांधी ने भी चुनावी रैली में संपत्ति का सर्वे और उसके बंटवारे को लेकर बयान दिया। कांग्रेस के मैनिफेस्टो में भी संपत्ति के सर्वे की बात कही गई। इससे पहले कांग्रेसी नेता और पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला हक मुसलमानों का है। ऐसे में सैम पित्रोदा के ताजा बयान से बवाल मचा हुआ है। लोग कांग्रेस की नीति और नीयत पर सवाल उठा रहे हैं। 1 मई को दिल्ली में अलग-अलग कॉलेजों के युवाओं ने कांग्रेस मुख्यालय के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। कांग्रेस के विरासत टैक्स के विस्तार को लेकर युवाओं में काफी गुस्सा है। उनका कहना है कि उनकी कमाई पर किसी और का हक नहीं बनता। कमाए कोई और मुफ्त में खाए कोई, ये सही नहीं है, ये विचार ठीक नहीं है। विरोध प्रदर्शन में शामिल युवाओं का ये भी कहना था कि इससे लोग धीरे-धीरे मेहनत करना छोड़ देंगे और देश गर्त में चला जाएगा।
विकसित भारत में विरासत टैक्स का विचार सही नहीं है। वहीं दूसरी तरफ दावा यह किया गया कि कांग्रेस ने कहा कि अगर वह सत्ता में आई तो inheritance tax या यूं कहें कि विरासत टैक्स लागू करेगी, लेकिन फैक्ट क्या है वो हम आपको बताते हैं। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने विरासत टैक्स लागू करने के आरोप से इनकार कर दिया। पार्टी के मैनिफेस्टो में विरासत टैक्स का कोई जिक्र नहीं है। इसके अलावा अपने बयान से विवाद खड़ा करने वाले सैम पित्रोदा ने साफ कर दिया कि उन्होंने विरासत टैक्स का सिर्फ एक उदाहरण पेश किया था, उदाहरण दिया था। वहीं जब इसका Fact Check किया गया एबीपी की तरफ से, तो लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए मतदान की तैयारियों के बीच बीजेपी और कांग्रेस के बीच जुबानी जंग बढ़ गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 मई को Chhattisgarh में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि कांग्रेस कह रही है कि वह विरासत टैक्स लागू करेगी, वह आपके माता-पिता से मिली विरासत पर टैक्स लगाने की बात कर रही है। पीएम ने आगे कहा कि कांग्रेस का मंत्र है कांग्रेस की लीड, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी। प्रधानमंत्री मोदी के बयान के बाद सोशल मीडिया पर इसकी चर्चा शुरू होने लगी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कई यूजर्स ने कांग्रेस के साथ कथित विरासत टैक्स लागू करने की योजना के बारे में बताते हुए पीएम मोदी के बयान का वीडियो शेयर कर दिया। क्या है inheritance tax? Inheritance tax या यूं कहें कि विरासत टैक्स एक मृत व्यक्ति की संपत्ति पर लगाया जाने वाला टैक्स है। ये उस संपत्ति पर लगाया जाता है जो मृत व्यक्ति के उत्तराधिकारियों के बीच बांटी जानी है। जापान, अमेरिका और फ्रांस जैसे कई देश इस तरह के टैक्स लगाते हैं। Inheritance tax लागू करने के दावों की जांच के लिए जब inheritance tax और कांग्रेस लिखकर गूगल पर कीवर्ड सर्च किया गया, इस दौरान ऐसी कई रिपोर्ट्स मिली जिसमें बताया गया कि ये बयान इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के चेयरमैन सैम पित्रोदा ने दिया है। उन्होंने न्यूज एजेंसी एएनआई को अमेरिका से बैठकर दिए एक इंटरव्यू में inheritance tax या कहें विरासत टैक्स को लेकर बयान दिया, जिसे लेकर भारत में राजनीतिक घमासान छिड़ गया है। कैसे हुई विवाद की शुरुआत? न्यूज एजेंसी एएनआई ने 24 अप्रैल 2024 को सैम पित्रोदा का इंटरव्यू लिया। इसका पूरा वीडियो एजेंसी के यूट्यूब चैनल पर। क्या कांग्रेस भारत में विरासत टैक्स की वकालत कर रही है? सैम पित्रोदा ने इंटरव्यू में दिए बड़े संकेत टाइटल के साथ शेयर किया गया था। एएनआई ने एक्स पर 24 अप्रैल 2024 को ही पित्रोदा के इंटरव्यू का छोटा हिस्सा शेयर किया। इस वीडियो में इंटरव्यू लेने वाला शख्स कहता है, लेकिन सर एक बात है जिस पर प्रधानमंत्री कांग्रेस नेता राहुल गांधी या पार्टी के घोषणा पत्र में किए गए वादों की ओर इशारा कर रहे हैं। अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो पार्टी इस बात की जांच करने के लिए एक सर्वे कराएगी कि किसके पास देश में कितना धन है और फिर उसे लोगों के बीच बांटेगी। सैम पित्रोदा इस पर कहते हैं कि अमेरिका में inheritance tax है, इसलिए अगर कहें कि किसी के पास 100 मिलियन डॉलर की संपत्ति है और जब उसकी मौत होती है तो संपत्ति का सिर्फ 45% ही उसके बच्चों को मिलता है, 55% सरकार के पास चला जाता है। ये एक दिलचस्प कानून है। इसमें कहा गया है कि आपने अपनी पीढ़ी के दौरान संपत्ति बनाई, जब आपकी मौत हो गई, इसलिए अब आपको अपनी संपत्ति जनता के लिए छोड़नी चाहिए, पूरी नहीं बल्कि आधी, जो मुझे उचित लगती है। भारत में ऐसा नहीं है। अगर कोई 10 अरब का मालिक है और वह मर जाता है तो उसके बच्चों को 10 अरब मिलते हैं, जनता को कुछ नहीं मिलता। कानून कहता है कि आपको इसका यानी कि संपत्ति आधा हिस्सा मिलेगा, जबकि आधा हिस्सा जनता के पास जाएगा। वह आगे कहते हैं कि तो ये ऐसे मुद्दे हैं जिन पर लोगों को बहस और चर्चा करनी होगी। मुझे नहीं लगता कि अंत में निष्कर्ष क्या निकलेगा, लेकिन जब वह संपत्ति के बंटवारे के बारे में बात करते हैं तो हम नई नीतियों और नए कार्यक्रमों के बारे में बात कर रहे हैं। ये लोगों के हित में है, ना कि सिर्फ सुपर रिच यानी कि बहुत ज्यादा अमीर लोगों के हित में। इस वीडियो बाइट से साफ होता है कि पित्रोदा अमेरिका में लागू टैक्स का उदाहरण दे रहे हैं। ठीक वैसे ही वह मोनोपोली एक्ट की बात करते हैं और उस तरह के टैक्स को भारत में लागू करने की प्रस्ताव नहीं देते हैं। भारत में जैसे ही inheritance tax को लेकर विवाद बढ़ता गया, वैसे ही सैम पित्रोदा ने सफाई देते हुए कहा कि उनके बयान को गोदी मीडिया ने तोड़ मड़ोड़ कर पेश किया। एक्स पर किए गए सिलसिलेवार पोस्ट में उन्होंने कहा, यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि अमेरिका में inheritance tax पर मैंने जो कहा उसे गोदी मीडिया ने तोड़ मरोड़ कर पेश कर दिया, ताकि प्रधानमंत्री कांग्रेस के घोषणा पत्र के बारे में जो झूठ फैला रहे हैं उसे ध्यान भटकाया जा सके। प्रधानमंत्री की मंगलसूत्र और सोना छीनने की टिप्पणी बिल्कुल सच नहीं है। उन्होंने कहा कि मैंने टीवी पर अपनी सामान्य बातचीत में केवल एक उदाहरण के तौर पर अमेरिका में अमेरिकी inheritance tax का जिक्र किया था। क्या मैं फैक्ट्स का जिक्र नहीं कर सकता? मैंने कहा कि ये मुद्दे हैं जिन पर लोगों को चर्चा और बहस करनी होगी। इसका कांग्रेस समेत किसी भी पार्टी की पॉलिसी से कोई लेना देना नहीं है। पित्रोदा ने आगे कहा कि किसने कहा कि 55% छीन लिया जाएगा? किसने कहा कि भारत में ऐसा कुछ होना चाहिए? बीजेपी और मीडिया क्यों घबराई हुई है? हमने लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस के घोषणा पत्र के टैक्सेशन और टैक्स रिफॉर्म्स सेक्शन की जांच की। इसमें डायरेक्ट टैक्स कोड के अधिनियम, एंजल टैक्स को खत्म करने, व्यक्तियों और पार्टनरशिप फर्मों के स्वामित्व वाले एमएसएमई पर टैक्स के बोझ को कम करने और जीएसटी काउंसिल को फिर से डिजाइन करने का जिक्र है। हालांकि हमें किसी inheritance tax या पैतृक संपत्ति पर ऐसे किसी टैक्स का कोई जिक्र नहीं मिला। पूरे न्याय यात्रा में सिर्फ एक जगह इनहेरिटेंस शब्द मिला है। महिला सशक्तिकरण सेक्शन के तहत पार्टी ने वादा किया है विवाह, उत्तराधिकार, विरासत, गोद लेने, संरक्षकता आदि के मामलों में महिलाओं और पुरुषों को समान अधिकार होना चाहिए।
हम सभी कानूनों की समीक्षा करेंगे और पुरुषों और महिलाओं के बीच समानता सुनिश्चित करेंगे। इस बात का कोई सबूत नहीं मिला है कि कांग्रेस ने कहा हो कि वह Inheritance Tax लागू करने की योजना बना रही है। सबसे पहले इस टैक्स का जिक्र कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा ने एक इंटरव्यू में किया था। हालांकि फिर उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि वह अमेरिका के एक टैक्स का उदाहरण दे रहे थे। इसके अलावा पार्टी अध्यक्ष खड़गे और अन्य नेताओं ने इस दावे को खारिज कर दिया है। कांग्रेस के घोषणा पत्र में ऐसे किसी टैक्स का जिक्र भी नहीं किया गया है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।